तो फाइनली आप लोग देख सकते हैं मेरा माइक आ चुका है टाइप सी जिसे कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले वाला माइक मेरा दूसरा था, ये देख सकते हैं ये पिन था, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला पिन था, लेकिन अभी आज मैं ये वाला पिन मंगाया हूँ टाइप सी, क्योंकि महंगा वाला मोबाइल में अब ये पिन आना बंद हो गया है तो काम नहीं करता है। मैंने इसका जुगाड़ भी लगाया था, ये वाला देख सकते हैं, ये सैमसंग का, यानी तीस रियाल या पैंतीस रियाल का मैंने ये मंगवाया था सैमसंग का, लेकिन ये भी काम नहीं करता है। एयरफोन में काम करता है, माइक में सही से काम नहीं करता है, किसी मोबाइल में काम करता है, किसी में नहीं काम करता है। तो ये वाला देख सकते हैं टाइप सी मैंने मंगाया है, और कितने का मंगाया है और इसमें क्या फीचर है, अभी आप जो आवाज़ सुन रहे हैं बिना माइक का सुन रहे हैं, उसके बाद इस माइक का क्या साउंड क्वालिटी है ये भी मैं आपके साथ टेस्ट करके दिखाऊंगा, ताकि जो लोग भी वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पे, टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे या किसी भी चीज़ पे क्रिएटर है, उन लोगों के लिए ये माइक होना जरूरी है, क्योंकि इसका साउंड क्वालिटी थोड़ा अच्छा होता है। और अभी के हिसाब से टाइप सी तो सबके पास होना चाहिए, क्योंकि महंगा मोबाइल में टाइप सी आने लगा है, पहले वाला ये ख़त्म हो गया है ये वाला, तो इसे हम हटाते हैं, साइड फेंकते हैं। और मेरे पास ये भी माइक है, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये माइक देख सकते हैं रोड कंपनी का, जो अच्छा खासा माना जाता है। ये भी माइक है मेरे पास, ये मैं साढ़े बारह सौ रियाल का मैंने लिया था। यहाँ पे देख सकते हैं ये रोड कंपनी का है। ये भी काफ़ी महंगा माइक है, लेकिन ये कितने का है और इसे मैं क्यों अभी इस्तेमाल नहीं करता हूँ, मैं ये भी रीज़न बता दूंगा। तो माइक का कमी नहीं है। उसके बाद आ, इसका भी जुगाड़ लगाया था आईफोन में लगाने के लिए, ये देख सकते हैं ये आईफोन में जो कनेक्टर होता है लगाने वाला, ये पचास रियाल का दिया था, जरीर से लिया था, उनचास रियाल का दिया था। तो चलिए हम इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग में ये ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्टिकर बहुत ओरिजिनल लगा हुआ है बोया का, यहाँ पे स्टिकर लगा रहता है और यहाँ पे एक बार कोड है और यहाँ पे बोया का ब्रांड का जो लोगो है ये है। और यहाँ पे देख सकते हैं टाइप सी ये माइक है और यहाँ पे BYM3 ये लिखा हुआ है, आप सही से देख सकते हैं, ये सही से आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं ओरिजिनल है और इस साइड इस तरह का आता है ऑप्शन। उसके बाद इस साइड कुछ इस तरह का ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हैं ब्रांडिंग। उसके बाद इस साइड से कुछ नहीं है, इस साइड से कुछ नहीं है, अंदर क्या है ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो इसे हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद मैं आपको इसका साउंड क्वालिटी भी चेक करके दिखाऊंगा। तो फटाफट अब इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये पाउच है, उसके बाद यहाँ पे और भी कुछ पेपर दिया गया है जो आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे कितना मीटर लंबा है, क्या है, नहीं है, प्रेम पत्र भी दिया जाता है। माइक का यहाँ पे पूरा सेटअप दिया जाता है, क्या क्या सिस्टम है इसमें, क्या क्या है, ये आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो इसे साइड में रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना माइक निकालते हैं और ये जो देख सकते हैं ये काफ़ी सॉफ्ट होता है, ये काफ़ी सॉफ्ट होता है। और इस पे भी बोया का ये देख सकते हैं लोगो है, काफ़ी अच्छा है। यानी आप पकड़ेंगे तो ही पता चल जाता है कि कितना अच्छा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ, अरे वाह, ये भी चिपक गया है। ये देख सकते हैं ये पाउच रहता है हर प्रोडक्ट में। और ये देख सकते हैं एक छोटा सा स्टिकर भी मिला है। ये पूरा चीज़ यहाँ पे चाइना है में लिखा हुआ है और अरबी में नहीं, इंग्लिश में लिखा हुआ है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद अंदर और है, देखता हूँ क्या क्या झोले से निकलता है। तो यहाँ पे एक और भी चीज़ है, ये बैग को मैं साइड रखता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इसको भी ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद देखता हूँ क्या है रे, निकल जा। तो यहाँ पे ये जो फोम है ये अच्छा साउंड क्वालिटी देता है। उसके बाद ये क्लिप है, ये क्लिप आप देख सकते हैं। मैं आपको ये सब दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। जब आप कहीं से लेते हैं तो आपको पता होगा कि ओरिजिनल कौन सा है और डुप्लीकेट कौन सा है। तो ये क्लिप भी काफ़ी अच्छा होता है, ये क्लिप है। और ये है जो पहले वाला भी माइक में मुझे मिला था, ये देख सकते हैं सेम लग रहा है, लेकिन ये इसमें लगा हुआ है तो थोड़ा बड़ा हो गया है। ये अभी छोटा लग रहा है थोड़ा, इसके सामने में छोटा लग रहा है, ये थोड़ा बड़ा है, ये आप देख सकते हैं छोटा बड़ा का इसमें फ़र्क है। तो इसको हम साइड में रखते हैं, उसके बाद इस पर फोकस करते हैं और इसका साउंड क्वालिटी देखते हैं। इसमें यानी काफ़ी बड़ा वायर है, छः सात मीटर होगा। तो फाइनली मैंने माइक को सेटअप कर दिया है और इसका जो साउंड क्वालिटी है आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं आप, ये बोया टाइप सी से सुन रहे हैं, एम थ्री है, ये मॉडल है एम थ्री, इससे आप सुन रहे हैं। तो आप बताइए कमेंट करके साउंड क्वालिटी कैसा है, क्योंकि मैंने पूरा सेटअप कर लिया है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ लगा कर। तो यहाँ पे मैं इस तरह से लगा दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे पहले वाला जो माइक में एक ऑप्शन मिलता था, ये वाला, ये देख सकते हैं, ये वाला मिलता था, लेकिन टाइप सी में इसको हटा दिया गया है क्योंकि ये पहले कैमरे के लिए भी इस्तेमाल होता था। तो यहाँ पे इस तरह का मिलता था, लेकिन इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं है उस तरह का, ये डायरेक्ट वायर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वायर है, यहाँ पे कुछ भी अलग से इस तरह का नहीं है। और वायर भी अच्छा है, जिस तरह से ये वायर है उसी तरह से सेम वायर है, तो आप इसे समझ सकते हैं। मैंने इसे एक सौ तीस रियाल का मंगाया है और अमेज़न से मैंने मंगवाया है। अमेज़न का यहाँ पे ये पेपर भी आप देख सकते हैं। उसके बाद और भी चीज़ मैं मंगाया हूँ, लेकिन सभी चीज़ तो नहीं दिखा सकता हूँ। तो मैंने ये मोबाइल मंगाया था, इसके लिए मैंने इस माइक का इस्तेमाल किया है, मंगाया है। तो आप लोग भी मंगवाना चाहते हैं तो आप मंगवा सकते हैं। इसका साउंड क्वालिटी हम चेक करेंगे क्या है नहीं, आपको तो समझ में आ गया होगा, आप सुनते होंगे तो समझ में आ गया होगा कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है, पहले वाला का कैसा था, अभी वाला का कैसा है। तो अभी इसी माइक से हम वीडियो बनाया करेंगे, क्योंकि बाहर जब शूट करते हैं तो इस माइक का ज़रूरत हो सकता है, लेकिन अंदर में जल्दी जल्दी में यही माइक डायरेक्ट लगाते हैं, क्योंकि इसको चार्ज भी करना पड़ जाता है और इसको ओपन करना बंद करना ये थोड़ा भारी पड़ जाता है, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करता हूँ। और ये डायरेक्ट लगाया और चालू हो गए, तो इससे ये फ़ायदा होता है। उसके बाद इसका भी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल किया हूँ, क्योंकि पहले मैं इसका इस्तेमाल कर चुका हूँ, इसीलिए मैं दोबारा इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। क्योंकि नून पे देखा था तो 200 से ज़्यादा था, अमेज़न पे देखा तो 135 से 130 रियाल का था, मैंने ऑर्डर कर दिया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा।